आइए दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं MS WORD 2007 का जो सीरीज चल रहा था, जो हम लोग के सीरीज में पढ़े हुए थे इंसर्ट टैब के लिंक्स ग्रुप के बारे में। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Header एंड फुटर के बारे में। Header एंड फुटर, उसके बाद पेज नंबर हम लोग देख लेंगे लोग इस ग्रुप में। तो दोस्तों आप देख रहे हैं STUDENT COMPUTER COURSE और मैं हूं सावन कुमार, इस चैनल में आपको स्वागत करता हूं। दोस्तों इस चैनल पे आप अगर नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर देंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब करने से ये आपको प्रॉफिट होगा कि Computer से रिलेटेड कोई भी वीडियो सबसे पहले आपको ही मिलेगा। और जैसे हम लोग Computer में कोर्स करते हैं लोग D C A, A D C A, P G D C A, तो टोटल के टोटल इस चैनल में आपको उसका वीडियो मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक। तो सबसे पहले आपको तो आता होगा, हर एक वीडियो में बताया हूँ कि कैसे MS WORD को ओपन करेंगे। इस वीडियो में मैं बताने वाला नहीं हूँ, डायरेक्ट मैं MS WORD को ओपन कर लूँगा, ठीक। और MS WORD के ओपन करते ही आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा और डायरेक्ट मैं आ जाऊँगा इंसर्ट टाइप के Header एंड फुटर ग्रुप में, ठीक। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं Header एंड फुटर को कैसे पढ़ते हैं। सबसे पहले कुछ टाइप कर लेते हैं। तो एक मैं कोड बताया हुआ था equal to R A N D और ये बताकर और, और इंटर दबा देना है। जैसे ही इंटर दबाएगा दोस्तों तो ये आपका इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। कहने का मतलब कुछ आपका सेंटेंस सामने आ जाएगा। और यहाँ पे हम लोग यूज करके देखेंगे कि इंसर्ट टैब में जो Header एंड फुटर का ग्रुप है तो कैसे। सबसे पहले ये हम लोग देखेंगे Header का मतलब होता क्या है। Header का मतलब ये होता है कि हम लोग को जो कोई भी डॉक्यूमेंट्स राइट करे लिखे तो उसका हेडिंग देना, ठीक। हेडिंग में कुछ भी दे, Header का मतलब ये होता है। जैसे कुछ हेडिंग के लिए या हम लोग स्पेस छोड़े हुए हैं लोग, इसमें हेडिंग कुछ देना है तो Header का यूज यहाँ पे कर लेंगे लोग, ठीक। और फुटर का मतलब होता है जो फुटर में, फुट के मतलब हम लोग जानते हैं लोग कि फुट का मतलब होता है पैर, लेकिन ये फुटर का मतलब ये होता है कि जो नीचे में हम लोग हेडिंग से रिलेटेड कुछ पेज नंबर या जो भी हम लोग लिखना चाहते हैं तो यहाँ से फुटर का यूज जब तक हम लोग नहीं सीखेंगे तब तक ये नहीं कर सकते हैं, ठीक। और नेक्स्ट आपका बचता है यहाँ पेज नंबर। पेज नंबर का मतलब आप टोटल ऑटोमेटिक जानते हैं कि पेज नंबर का मतलब क्या होता है। तो चलिए मैं बताता हूँ एक एक पॉइंट बाय पॉइंट। सबसे पहले हम लोग देखेंगे Header का मतलब। जैसे Header पे हम लोग क्लिक करेंगे दोस्तों तो इस तरह का इंटरफेस आएगा और आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको हेडिंग कहाँ पे देना है, पेज के यहाँ पे देना है, या इस टाइप के हेडिंग देना है, या आपको इस टाइप के हेडिंग देना है, और या आपको इस टाइप के हेडिंग देना है, ठीक। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। चलिए मैं एक यूज करके आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों, उसी तरह आपको भी यूज करना है। हेडिंग Header पे यहाँ क्लिक कर लेना और इसको मैं अल्फ़ाबेट वाले को यूज करके दिखाऊंगा। जैसे ही इस पर क्लिक करूँगा दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आएगा, यानी कि आपको एक नया टैब ओपन होकर आ जाएगा यहाँ पे डिज़ाइन। तो आपके डिज़ाइन का आपको यूज नहीं करना है, आपको यहाँ सीखना है। मतलब कुछ पहले लिख लेते हैं, ठीक। जैसे मैं चैनल का नाम ही लिख लेता हूँ, STUDENTS COMPUTER, ठीक। और इसको कंट्रोल ए करके और सेलेक्ट करके थोड़ा इस यहाँ से इंक्रीज मैं कर दे रहा हूँ, ठीक। और यहाँ से कुछ चेंजिंग कर दे रहा हूँ, यहाँ तक हम लोग कर लेंगे लोग। उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। देखिए जब तक ये यहाँ Header लिखेगा तब तक ये पॉइंट खुला रहेगा, तब तक आपका Header के लिए यहाँ पे यूज होगा, ठीक। तो चलिए मैं Header के लिए बता रहा हूँ। तो फिलहाल Header में एक जब क्लिक कीजिएगा Header या फुटर में तो आपको एक डिज़ाइन खुल जाएगा और डिज़ाइन में कैसे डिजाइनिंग करते हैं ये हमको देखना है, या हम लोग को देखना है, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले इसको छोड़ देंगे, टोटल सीख लेते हैं तब समझ में आएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे इसको भी हम लोग फिलहाल छोड़ देते हैं, ठीक। पहले हम लोग पढ़ चुके हैं लोग कि time and date, picture, clip art. हम लोग डायरेक्ट यहाँ पे कुछ ऑप्शन को देखेंगे दोस्तों। यहाँ पे पोजीशन, सबसे पहले हम लोग देखेंगे पोजीशन। पोजीशन का मतलब होता है Header फ्रॉम टॉप, का मतलब ये होता है कि टॉप यहाँ से देखिए, जहाँ क्लिक कीजिएगा नीचे की ओर तो पॉइंट वन पॉइंट यहाँ देखिए पॉइंट टू है तो पॉइंट वन हो जाएगा, और यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो पॉइंट आपका बढ़ते जाएगा। तो ये आपको समझ में आ गया होगा इससे क्या होता है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको पॉइंट टू तक लाकर छोड़ सकते हैं। उसके बाद देखिएगा फुटर फ्रॉम बॉटम, ठीक, तो ये फुटर के लिए यूज होता है, ठीक। तो फिलहाल आपको यहाँ पे इसको छोड़ देना है, ठीक। उसके बाद ये टोटल जितने भी आपको दिख रहा है ये अभी फ़िलहाल आपको छोड़ देना है, ठीक है दोस्तों। ये बेसिक चल रहा है तो बेसिक में ये सब हम लोग को नहीं देखना है, ठीक, लेकिन मैं बताऊंगा, ठीक। अब इसको बंद करना है तो यहाँ लिखा हुआ है क्लोज Header एंड फुटर, तो इस पर क्लिक कर देना है। देखिए ये क्लोज हो चुका है। अब आते हैं दोस्तों हम लोग पढ़ते हैं लोग फिर से इंसर्ट में जाएंगे और यहाँ फुटर के बारे में यहाँ पे आपको दिखेगा इस तरह का इंटरफेस। आपको फुटर में यानी कि पैर में नीचे में पेज के बॉटम साइड में आपको टॉप का मतलब ऊपर होता है और बॉटम का मतलब होता है नीचे। आपको जो लेना है यहाँ से ले सकते हैं, जैसे ब्लैंक में लेकर दिखा रहा हूँ। और ब्लैंक में इस तरह का इंटरफेस आएगा, टाइप टेक्स्ट लिखा हुआ है, आप क्या लिखना चाहते हैं। जैसे मैं मैं लिखना चाहता हूँ, जैसे मैं हम लोग बहुत सारा कुछ पेपर वगैरह बनाते हैं लोग, तो ऐसे मोबाइल नंबर दे देते हैं लोग, ठीक। तो यहाँ से आप मोबाइल नंबर हम लोग भी दे सकते हैं, ये हो गया, ठीक। अब देखिए इसमें भी हम लोग यूज करेंगे इसका फुटर फ्रॉम बॉटम का, तो यहाँ से देखिए नीचे जाएगा और यहाँ से ये ऊपर जाएगा। तो कहाँ पे आपको कितना यूज करना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। फिर से यहाँ क्लोज Header एंड फुटर पे क्लिक कीजिएगा तो ये क्लोज हो जाएगा। नीचे देखिएगा तो ये आपको दिखेगा, ऊपर देखिएगा तो दिखेगा। एक एक करके आपको यूज कर लेना है। फिर से इंसर्ट पे आना है, Header एंड फ्रूट फुटर में आ जाना है और यहाँ क्लिक करके देख लेना है आपको जो जैसे करना है। अगर इसको देखिए दोस्तों, आप यहाँ लगा कर रखे हुए हैं Header एंड फुटर को, तो कोई भी एक यूज करना सीख लीजिए। यहाँ पे देखिए एडिट कीजिएगा तो ये आपका एडिटिंग के लिए आ जाएगा, मतलब फिर से एडिटिंग के लिए। जैसे यहाँ पे computer course यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ, देखिए एडिटिंग हो गया, तो इसको एडिटिंग फिर से यहाँ क्लोज कीजिएगा, ये क्लोज हो जाएगा। फिर से एक बार देख लीजिए, इंसर्ट में आना है, Header एंड फुटर पे, ठीक। कोई भी जैसे मैं फुटर को चेंज करके दिखा रहा हूँ, यहाँ क्लिक करना है और आ जाना है एडिटिंग में, ठीक। और यहाँ पे ऐसे यूज करके मैं बता रहा हूँ, जैसे मैं इसको बड़ा कर दे रहा हूँ, ठीक। तो ये आपका, आप फिर से यहाँ क्लोज कीजिएगा तो ये आपका क्लोजिंग हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ तक समझ में आ गया। अगर आपके माइंड में चलता हो दोस्तों कि Header या फुटर को हटा देना, तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, देखिए फुटर में आकर यहाँ पे क्लिक कीजिएगा रिमूव में, तो ये हट जाएगा आपका, ठीक है। उसी तरह आपको अगर Header भी हटाना है तो हटा सकते हैं, बट अब मैं बताऊंगा आपको पेज नंबर का यूज कैसे करते हैं। इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक। जैसे क्लिक कीजिएगा दोस्तों तो इस तरह का इंटरफेस आपको दिखेगा और यहाँ देखेगा top of page. Top of के पेज का मतलब होगा कि टॉप में कहाँ पे आपको पेज नंबर देना है, दे सकते हैं। उसके बाद बॉटम ऑफ पेज, मतलब नीचे में जो ये पेज का बॉटम हो गया, कहाँ पे आपको देना है पेज नंबर, यहाँ यूज कर सकते हैं। फिर से देखिए यहाँ पे पेज मार्जिन, पेज मार्जिन का मतलब ये जो छूटा हुआ है इसको मार्जिन बोलते हैं, यहाँ पे कहीं पे आप दे सकते हैं। उसके बाद देखिए करेंट पोजीशन, करेंट पोजीशन का मतलब आप जहाँ पे देना चाहते हैं करेंट टाइम में वहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद देखिए फॉर्मेट पेज नंबर, फॉर्मेट का मतलब होता है उसको फिर से चेंजिंग कर सकते हैं। और रिमूव पेज नंबर, इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपका पेज नंबर हट जाएगा। तो चलिए देखते हैं, यूज करके मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। आइए इस पर क्लिक करता हूँ मैं और सबसे पहले टॉप ऑफ पेज पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा और जहाँ जैसे जिस डिज़ाइन में आपको देना है दे सकते हैं। Plane number one, plane number two, three, और यहाँ से देखिए मैं इस पर क्लिक करके दिखाऊंगा और यहाँ इसका डिजाइनिंग, और देखिए ऊपर में ये आप पेज नंबर दे सकते हैं। देखिए लिखा हुआ पेज वन ऐसे करके लिखेगा।
इंसर्ट में आइए और पेज नंबर और यहाँ पे रिमूव करना है तो रिमूव करके हटा सकते हैं। देखिए हट गया। चलिए अब बॉटम में दिखा देते हैं। बॉटम में जहाँ पे जैसे देना चाहते हैं यहाँ देखिए मैं देकर दिखा रहा हूँ। देखिए ये पेज नंबर आपका आ गया, ऑटोमेटिक आपका पेज नंबर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से ये कर लेते हैं, फिर से देख लेते हैं। इंसर्ट, इंसर्ट में आने के बाद देखिए यहाँ पेज नंबर पे क्लिक कर देंगे। पेज मार्जिन के मतलब मैं बताया हूँ, यहाँ क्लिक कीजिएगा तो मार्जिन में देखिए राइट लेफ्ट आपको यही बता रहा है जो मैं बताया हूँ अभी। देखिएगा यहाँ मैं बताया राइट, ये लेफ्ट हो गया आपका, ये राइट हो गया। जहाँ पे आप देना चाहते हैं दे सकते हैं, वहाँ आप यूज कर सकते हैं। आप यूज करके देखना, दिक्कत होगा आपको कमेंट करना है। करेंट पोजीशन मतलब जहाँ पे आप देना चाहते हैं, देखिए यहाँ पे भी करेंट पोजीशन मतलब करेंट पोजीशन का मतलब ये हुआ आपका कर्जर जहाँ पे होगा वहाँ पे पेज नंबर देगा। देखिए कर्जर को मैं नीचे लेकर आया और फिर से यहाँ पे करेंट पोजीशन पर क्लिक करूँगा और जिस टाइप से आपको देना है यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, करेंट पोजीशन में आपका पेज नंबर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो हम लोग पढ़ लिए header and footer, page number, total format का मतलब ये हुआ जैसे पेज नंबर मैं कुछ डाल दे रहा हूँ यहाँ पे ये, ठीक, और यहाँ से क्लोज कर दे रहा हूँ। चलिए आइए हम लोग देख लेते हैं फॉर्मेट का मतलब होता क्या है। फॉर्मेट पेज नंबर, इस पर क्लिक कीजिएगा तो फॉर्मेट में क्या मतलब ये हुआ, देखिए हर एक जगह one two three, page number one, page number two, three, four आएगा। तो यहाँ फॉर्मेट में क्लिक कीजिएगा, आप ए बी सी डी जो भी आपको रोमन वगैरह चेंज करना है यहाँ से चेंजिंग कर सकते हैं। जैसे रोमन मैं चेंज कर रहा हूँ, ठीक, और आसानी से देखिए यहाँ पे मैं लगा कर दिखा रहा हूँ पेज नंबर, यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ से आपका पेज नंबर लग जाएगा। देखिए आपका रोमन आ गया, ठीक। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में टोटल टेक्स्ट के बारे में हम लोग पढ़ लेंगे, ठीक। टेक्स्ट में text box, quick box, word art, drop cap, signature line और ये आपका टाइम एंड डेट या ऑब्जेक्ट, ये टोटल के टोटल हम लोग पढ़ लेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चलिए दोस्तों मिलते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching.